शिमारू के नई वीडियो के लिए सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाना न भूलें वाँ खूब ये चाता ये बसता ये चश्मा क्या ये सब सड़के जोशी की तरह वो एक तोता और हरीदलो सड़क पर बैट जो जितना कमाते उसे ज्यादा कमाओगे ये बोल के कि तू मुझे एक घंटे बाद पैसे लोटा देगा तू पैसे लेकर गया पांच दिन हो गये हैं ना पैसा नजर आया ना तू वो जो मुंसपल्टी वो जो चेक है वो वो पैसे भी गए है लेकिन आप मुझे निकामा मत समझे आज नहीं तो कल ये सच्चन टिछकुले बहुत बड़ा कॉंट्रक्टर बनके दिखाएगा और बाबुजी उसके लिए मैंने सारी चलाकिया सीख लिए हैं तुझे सीखने की जरूरत नहीं है भगवान नहीं ये खूबियां तुझे पैदाइशी बख्षी है पिछले सनिवार से मेरी राशी बदल चुकी है बाबुजी अब आप मुझे एक के बाद एक तरक्की की सीड़िया चरते हो देखोगे टिचकुले एंटिचकुले कंपनी का कंस्रक्शन टिचकुले एंटिचकुले कंपनी का ट्रक्श ये सारी चीज़े घर के सामने रखने के लिए हमारे पास जगा तक नहीं होगी बाबुजी पता आपको तू मुझे पर एक अहसान करेगा बोलो आप जो बोलोगा करूँगा मैं दो टिचकुले में से मेरा टिचकुले निका यहां से तो टोटी तो छोड़ दे अब और क्या वोग वोग वो एक सौर पर और मिलेगा शाम को लटा दूंगा यह बूतनी का नहीं सुतरने वाला अरे उद्रागे देखो देखो लड़के वाले किसी वक्त भी यह आ जाएंगे सारी तैयारी हो गई हाँ हाँ सब तयार है कोई घरबट नहीं हो नहीं चाहिए नहीं दबाल के नहीं चाहिए तक शेटी पर अब भापस लेजा हार दिखता नहीं अंदा है क्या यह अराम खोट पिशक को लेके सडक साब मज़ूर है चल अंदर एक काम करो तुम लोग सामान उतरो और अरंतर ल अज घर में मुझ दिखाई की रसम होने वाली है जरा तुमाना यह पेंट पॉलिश्ट जम इस सभाल के मारना इदर दुर गिरना नहीं सी बिल्कुल नहीं करें और इस काम को पूर होने में किकना टाइम लगे काम से कम पांच दिन लग जाएंगे पांच दिन तू काम कर च अब क्या तोड़ा बोटर तेरा सत्या नाचो क्या करूँ को किया निश्ला इस रफट गया अब मैं तेरी भार दूंगा शाले क्या दुकां दर सभी मां मांद के पेर थी बोतर लीती पॉलिस की हम क्या करेंगे अब कौन आगे लड़के वाले आगे हरे अरे जल्दी कर हर सुबा रोज इनको परणाम करने से शुरू होती है ये तस्वीर बंगाल के मचहूर चित्रकार सुदीव देन ने बनाई थी उस दमाने में एक लाख रुपय दिया दा इस तस्वीर काम ने आज तो इसकी क्या वैल्यू है जी है तक अब कैसे चुटाएं शास्या नीचा मेरे को भी मालोम है एँ इश्ट्रकार मुदो मेरे कर एक आठ वर मेरे कई घरी तोड दे तुम पर मालूम है कि तनी महेंगी है हर और चिंतनन ऑराँ उसे इना जिसित्वेद्स से एकृव को ंठी पैसा इस से बसूर करना होगा सेट जी घड़ी कितने में पड़ेगी अरब मेरे दादा जी के जमाने के थी आ भाव बच गये महगी नहीं पुरानी है मैंने सोचा नहीं है पचास तार उपे कि थी है सुनिए जरा वो दहेज के पैसे लेकर इधर आये ना आया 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 ए चि करता हूं यह क्या किया तुने मैंने क्या बाव आप ने किया जल्दी से शाफ कर कर किया करता हूं बाहू देखिता हूं थेक करता जल्दिकर, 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 अभे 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 जल्दिक हुआ है क्या हुआ इसने रंग फेक कर सारी मिठायक खराब कर दी और यह देखो मेरा हाल लोगों ना बांग रखी है कि मेरी बेटी की चाहदी तुडवा के रहो गए इसके बत्ती गुल हो गई तो समाना हो गया तेरे को अभी पता चला अरे अरे इस लफंगे को अस बताल में जाकर फेक कर आओ यहां पढ़े-पढ़े इसकी जान निकल गई तो मेरी और जिम्मेद मैं तुम मेरी बेटी को तियार करों ना साशे लिए क्यों है से आये थे मेरा घर सजाने उजार के चले गए उल्लू बच्रक है पाई सचाहिए किस लिए अभी इसको ऑस्पदाल में ठूसना पड़ेंगा ना ती चार करोड़े जेब में दू तेरे को दू अंदर से निकाल के साले उसको उठाके बार फुटबाद में फैंक दिये समय मूनसबाडी गाड़ी उठाके ले जाएगी मैं तो उसके अन्दिम संसयर का खर्चा भी मेरे को या देना पड़ेगा जाए चल रोक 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 यले बासमतिशावल दोतिवन चला लेना लाए थे खरीद अरे खरीदा नहीं है, घर से चुला के लाया हूँ तू क्यों रो रहा, तेरी मा मर गई है पेपर में शिल्पा शेटिका लेकर हो गया भावू तो हम लोग क्यों रोए, वो उसकी तकदीर है, तू काम कर जाके चल शिल्पा शेटिका भी आ हो गया है कैसा चल रहा सब कुछ? दाल चावल तो है भावू, पर पकाने की जगा का है वो भी मैं ढूंडू, दल्लाओं गाउं का अरे उस गह में जगह है पकाने के लिए, लेकिन उधर की हिदिम्बा मना कर रही है फिकर मत करो, मैं पटाता हूं उसको अरे वो नहीं पटेगी दिखाओ, दिखाओ, जी नमस्ते पस nutrition के बारे में आपने मुझी का मालिक वो मुंसमालिटिका बस्टॉप त्यॉप्ति का में अग हिंदी में लेकिन हमेंえて मेंवाद नहीं बनaking मैं काम मांगने नहीं हूँ, मैं कोई भिखारी नहीं हूँ, बलके मेरे पास तो इतना काम है, इतना काम है, कि वो करने के लिए मेरे पास मजदूर कम पड़ रहे हैं तो मैं तुम्हें क्या मजदूर दिखती हूँ? नहीं नहीं दीदी, क्या है, मैं अपने मजदूरों का बहुत ध्यान रखता हूँ मेरे मजदूर, मेरे भगवान जैसे सारा दिन मेहनत करते रहते, अगर सही वकपा उनको खाना नहीं मिले तो बिचारे ठकार के तूट जाएंगे डाल चावल बिल्कुल तैयार है, बस दीदी इत्ती सी जगह चाहे है आपके घर बे पकाने के लिए, बस इत्ती सी जगह पर मेरे मैनेजर ने बताया आपने उनको मना कर दिया मुझे मेरे पती से पुछना होगा दीदी, आप मुझे अपना देवर समझे, खाली एक दो दिन की बात है, मजदूरों का भला हो जाएगा, आपको दुआय देंगे, प्लीज दीदी, दीदी आपको मेरी किसम है ठीक है, ठीक है, लेकिन एका फटा फटो जाना चाहिए अरे दाल खिचिडी बनाने में कितना वक्स लगता है दीदी, फटा फटो हो जाएगा, कोई परिशानी नहीं, आई शपत अच्छा, बस आपका बहुत बहुत दन्यवाद, आपकी बस देया चीए, अच्छा